हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे हीट्व चनल पर इस वड़े में हम आपको उताने वाले हैं कि अधर ओपो मुबाइल में क्रोम वर्क नहीं कर रहा है तो कैसे सही करें तो अगर आप चनल पर पहली बार आएं तो डियो को लाइक और चनल को सबस्क्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको मुबाइल के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आ जाना है थोड़ा नीचे और यहाँ पर एक उप्शन मिलेगा एप्स या एप मेनेजमेंट नाम का जहाँ पर सबी एप रहते हैं तो इस उप्शन पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे उपर आपको एक उप्शन मिलेगा App Management या Manage App का यह option नीचे उपर हो सकता है तो आपको इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर सभी apps आ जाएंगे अब आप अगर C पर आएंगे तो आपको Chrome मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं Chrome पर क्लिक कर देना है या फिर आप चाहें तो सबसे उपर सर्च बार में क्लिक करके लिखेंगे Chrome तो Chrome आजाएगा आपको Google Chrome पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको Force Stop का option मिलेगा Force Stop पर क्लिक करना है फिर आपको Force Stop कर देना है फिर आपको Storage, Usage या Storage का option मिलेगा यह option नीची या उपर हो सकता है तो इस option पे क्लिक करना है फिर manage space पे क्लिक करना है फिर यहाँ पर देखिए clear data पे क्लिक करना है और OK कर देना है OK करने के बाद देखिए यहाँ पर इसका clear data हो जाएगा अब back आना है अब आपको देखिए play store को open करना है search bar में click करके लिखना है chrome तो यहाँ पर chrome आ जाएगा और यहाँ पर आपको चेक कर लेना एक अपडेट है कि नहीं है अगर अपडेट नहीं रहेगा तो यहाँ सी से आपडेट कर लेना फिर अपने mobile को एक बार restart करके reboot करना है या switch off करके switch on करना है और guys मैं आपको उता दूँ अगर settings में जाने के बाद यहाँ पर apps का या app management का option आपके phone में नहीं मिलेगा तो आप चाहें तो सबसे उपर search bar में click करके अगर app लिखेंगे तो यहाँ पर app management या apps का option आएगा नीचे उपर हो सकता है तो आप खोज लेना फिर आप इस पर क्लिक करना तो app management या manage app का option मिल जाएगा उपर इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ से clear data कर सकते हैं Chrome यहाँ पर मिल जाएगा फिर guys आप Google Chrome को open करना आप क्योप phone में कोई भी problem नहीं आगी 100% तो guys आज करें बस इतना आई वीडियो को like और चैनल को subscribe कर लिजिए एक प्यारा सा comment भी कर दीजिए थैंक यू